तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं फिर से Success World MCQ channel पे। तो आज Bihar Police का मोस्ट 50 क्वेश्चन लेके आए हैं, 50 क्वेश्चन लेके आए हैं आप सबों के बीच, ठीक है। तो इस सेशन में सब कोई आइए, जुड़ जाइए। इस सेशन आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो आज का सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस पुराण का संबंध गुप्त वंश से है, ठीक है। अगर आपको कोई भी आंसर जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है। वायु पुराण का संबंध हमारा गुप्त वंश से था। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, संख्या दर्पण के प्रवर्तक निम्न में कौन थे? आपके ऑप्शन हैं कपिल, पतंजलि, गौतम, चार्वाक। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है, कपिल को। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मोहम्मद गोरी का भारत पर पहला सफल आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ? तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी को, ठीक है, मुल्तान के विरुद्ध हुआ था। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर आने वाले प्रमुख विदेशी यात्री में से कौन देवराय द्वितीय के समय आया? सब कोई कमेंट करेंगे हर एक आंसर का, ठीक है, और इस सेशन को लाइक कर दें। इसका तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, अब्दुल रज्जाक आए थे देवराय द्वितीय के समय। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, किस सिख गुरु का प्रारंभिक नाम लहना था? आपके ऑप्शन है गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी को, ठीक है। गुरु अंगद का नाम क्या था? गुरु अंगद का नाम लहना था। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किस विद्रोह का संबंध चित्तर सिंह थे, यानी चित्तर सिंह का संबंध किस विद्रोह से थे? तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी, रामोसी विद्रोह से थे। अगला क्वेश्चन हमारा, बाल गंगाधर तिलक द्वारा स्थापित होम रूल लीग के सचिव कौन थे? तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए, केलकर थे, ठीक है। होम रूल लीग के सचिव कौन थे? तो वो केलकर थे। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो सबको इस सेशन को लाइक करेंगे और कमेंट करते जाएंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा, बांटो और छोड़ो का नारा मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में किया? आपके ऑप्शन है अमृतसर, लाहौर, कराची, इलाहाबाद। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन सी को, ठीक है, कराची अधिवेशन में किया था। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की सीमा निम्न में से किस देश के साथ नहीं लगता है? आपके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार है, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, चीन।
तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी को, ठीक है, बांग्लादेश के साथ नहीं लगता है। आइए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देंगे आप सभी। किस चैनल द्वारा मालद्वीप मिनिकाय से अलग होता है? आपके ऑप्शन है आठ डिग्री चैनल, नौ डिग्री, दस डिग्री, ग्यारह डिग्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है, आठ डिग्री चैनल से अलग होता है। आइए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा, राजस्थान की देगाना किस खनिज पदार्थ के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, टंगस्टन के लिए ये प्रसिद्ध है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
नहीं ऑप्शन बोलो करो अभी और वीडियो लंबा भेलै।
तो अगला क्वेश्चन आइए, सर्वाधिक नग अरे यार, तो हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या परिषद वाला राज्य कौन है? आपके ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र, सिक्किम। कमेंट करते जाएंगे जो भी बच्चे आंसर पता है तो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी को, ठीक है, गोवा राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन परियोजना महाराष्ट्र में अवस्थित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी का, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के पद को निरूपित करता है? आपके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार है, अनुच्छेद तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छियासठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। जो भी बच्चे ऑप्शन ए को लगा रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति पंचायत राज संस्था से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option A, P B N Rao समिति, ठीक है, ये पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है। आइए अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के सदस्य में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? आपके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार हैं, तैंतीस, पंद्रह, तेरह, सात। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। संविधान सभा में अनुसूचित जनजाति की संख्या कितनी थी? तो वो तैंतीस थी, ठीक है बच्चों। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? कमेंट करेंगे अगर आपको आंसर पता है तो, ठीक है। और Success World MCQ को सबको सब्सक्राइब कर दें और लाइक जरूर कर दें इस सेशन को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी को, ठीक है। जो भी बच्चे ऑप्शन सी लगा रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किसे स्वर्ग द्वार का नगर कहा जाता है? आपके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार हैं, Paris, Mumbai, Tokyo, San Francisco.
तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है, पेरिस को कहा जाता है, ठीक है, जो कि फ्रांस की राजधानी है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? आपके ऑप्शंस कुछ इस, इस प्रकार हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, पश्चिमी घाट, ठीक है, पश्चिमी घाट में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, अम्ल वर्षा के लिए निम्न में से कौन सा ज़्यादा उत्तरदायी है? आपके ऑप्शंस हैं S O two, N O two, C O two या ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन डी को, ठीक है, जो भी बच्चे ऑप्शन डी लगाए हैं बिल्कुल राइट आंसर है। तो आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, एक बार कितने प्रकाश वर्ष के बराबर होते हैं, ठीक है। तो आपके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार हैं, कमेंट करेंगे अगर आपको आंसर पता है तो। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है। तो कितने प्रकार के बराबर होते हैं, तो वो थ्री पॉइंट टू सिक्स के बराबर होते हैं, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, ध्वनि के किस गुण के कारण तेज या मंद सुनाई देता है? जो ध्वनि है हमारा किस गुण के कारण तेज या मंद सुनाई पड़ता है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन से इस प्रकार कमेंट करेंगे अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है। प्रबलता के कारण ध्वनि कभी तेज या कभी कम सुनाई पड़ता है। आइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि द्वारा होता है? आपके ऑप्शन हैं चालन, संभवन, विकिरण, इनमें सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है। जो भी बच्चे ऑप्शन ए लगाए हैं चालन को, बिल्कुल राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, लाल। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, सबसे अधिक आयनन क्षमता किस किरण का होता है? अल्फा, बीटा, गामा या सभी? तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए को, ठीक है, अल्फा का सबसे अधिक आयनन क्षमता होता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया था? आपके ऑप्शंस है Millikan, J J Thomson, Goldstein, Chadwick.
Comment कीजिए जाएगा इसको।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है, मिलिकन ने। और ये जे जे थॉमसन जो है वो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप ये सब। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किस तत्व का इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होता है? तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखेंगे, ऑप्शन ए में यहाँ पे क्लोरीन है, लेकिन यहाँ पे फ्लोरीन होगा, ठीक है, फ्लोरीन होगा, थोड़ा मिस हो गया, आप लोग ध्यान रखेंगे। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी जाएगा, ठीक है, इसका क्लोरीन होगा, ठीक है, इतना ध्यान रखेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा एलपीजी का प्रमुख घटक निम्न में कौन सा है? मीथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन या इनमें से सभी? तो इसका राइट आंसर हमारा ब्यूटेन जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मिलेराइट किसका अयस्क है? आपके ऑप्शन है निकेल, सोना, जस्ता, टीन। सॉरी यहाँ पे टीन होगा, टीन। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, निकेल का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लार ग्रंथि में निम्न में से कौन सा एंजाइम का स्राव नहीं होता है? टाइलिन, मंड, पेप्सिन, इनमें से सभी। तो यहाँ पे पूछा है स्रावन नहीं होता है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, पेप्सिन नहीं होता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, चपटे कृमि का उत्सर्जन इनमें से कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, ज्वाला कोशिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कंप्यूटर का पितामह किसे कहा जाता है? कमेंट करेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी भी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। आइए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल में ही बीसीसीआई के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो आपके ऑप्शन है कपिल देव, सचिन तेंदुलकर, रोजर बिन्नी, जहीर खान। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी को जाता है, ये रोजर बिन्नी है, ठीक है। बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो वो रोजर बिन्नी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे, निम्नलिखित में से साहित्य लहरी के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, सूरदास, ठीक है। साहित्य लहरी के लेखक कौन है? तो वो हमारा सूरदास है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान रखेंगे इसको। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, आठ अक्टूबर को मनाया जाता है वायुसेना दिवस। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे को विश्व व्यापार संगठन स्थापना किया गया था। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, जर्मन एवं पोलैंड के बीच कौन अंतर्राष्ट्रीय सीमा है?
कमेंट करेंगे अगर आपको आंसर पता है तो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है हमारा हिंडनबर्ग रेखा, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से भारत का पहला पनडुब्बी कौन सा है? आपके ऑप्शन है आईएनएस चक्र, आईएनएस विक्रांत, आईएनएस कावेरी, अप्सरा। कमेंट करेंगे अगर आपको पता है इसका आंसर तो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ठीक है, आईएनएस कावेरी होगा। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में सबसे लंबा सड़क पुल कौन सा है? ठीक है, आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, भूपेंद्र हजारिका सेतु, महात्मा गांधी सेतु, ग्रैंड ट्रंक रोड, पीर पंजाल। तो इसका राइट आंसर हो गया हमारा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, कथकली कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? आपके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, केरल, आंध्र प्रदेश, मणिपुर। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी को, ठीक है, केरल का शास्त्रीय नृत्य है कथकली, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, डाक संशोधन विधेयक में पॉकेट विडो का प्रयोग किस प्रधानमंत्री ने किया था? ध्यान रखेंगे आप लोग, पॉकेट विडो का पूछा है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन से कुछ इस प्रकार है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ज्ञानी जैल सिंह, शंकर दयाल शर्मा, नील नीलम संजीव रेड्डी। ये पॉकेट विडो जो है वो अनुच्छेद 111 में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ज्ञानी जैल सिंह। तो आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाराजा धीराज की उपाधि अपनाने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? आपके ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नील दर्पण नामक पुस्तक के लेखक, मतलब नील दर्पण पुस्तक किसने लिखी है? ठीक है, आपके ऑप्शन है प्रेमचंद्र, दीनबंधु मित्रा, जयशंकर प्रसाद, शिवपूजन सहाय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, दीनबंधु मित्रा, ठीक है। ध्यान रखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा है कि मित्र लिखा है, लेकिन यहाँ पे मित्रा होगा, आप लोग ध्यान रखेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? आपके ऑप्शन से पटना, रोहतास, गोपालगंज, वैशाली। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन सी को, ठीक है, गोपालगंज का बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ है? तो वो गोपालगंज में है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में स्थित है? आपके ऑप्शन है भारत, पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है? वो श्रीलंका में है, ठीक है, राइट आंसर है डी। आइए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट करेंगे अगर आप लोग को पता है तो, ठीक है, और सब्सक्राइब जरूर करेंगे चैनल को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है, 22 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा अनुवांशिकता की सबसे छोटी इकाई क्या है? आपके ऑप्शन से न्यूरॉन, म्यूटॉन, जीन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर है जीन होगा, ठीक है। अनुवंशिका की छोटी इकाई क्या होता है? वो जीन होता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है टिक्का रोग किससे संबंधित है? बाजरा, मक्का, गन्ना, मूंगफली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ठीक है, वो मूंगफली से संबंधित है। टिक्का रोग किससे संबंधित है? वो मूंगफली से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा सबसे पहले किस जीव को अंतरिक्ष में भेजा गया था? आपके ऑप्शन से आदमी, चूहा, बंदर, कुत्ता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ठीक है। तो अंतरिक्ष में सबसे पहले कहाँ भेजा गया था किसको? तो वो कुत्ता को भेजा गया था। आइए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा 18 कैरेट सोने में सोना का प्रतिशत बताना है, ठीक है। इसमें 18 कैरेट सोने में सोना का प्रतिशत बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। और ये शुद्ध यानी 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है, ठीक है। अगर कोई भी आभूषण बनाता है तो वो 22 कैरेट का होता है, ठीक है। कोई भी आभूषण बनाता है सोना का तो वो 22 कैरेट का बनता है और यह 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो आज का क्लास इतना ही, ठीक है। अगले दिन से और इससे भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन लेके आएंगे, तो सबको ही कमेंट कर देंगे आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।